हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं आपकी दोस्त तर्शना आज मैं आपनों के साथ शेर करने वाली हूँ कि आप अपने घर में केक जब बनाते हैं तो उसके लिए परफेक्ट विप्ड क्रीम कैसे तयार कर सकते हैं क्योंकि केक चाहे कितना भी अच्छा बनाओ जब तक उसमें उपर से फिनिशिंग नहीं आती तब तक मजा ही नहीं आता और फिनिशिंग के लिए विप्ड क्रीम बहुत इंपॉर्डन होती है तो शुरू करने रेसिपी तो उसके लिए आप मार्केट से किसी भी ब्रैंड की विपिंग क्रीम ले सकते हैं वैसे तो आजकल ऑनलाइन भी बहुत की आसानी से मिल जाती हैं ये अब सबसे इंपॉर्डन बात आप जब भी कोई भी विपिंग क्रीम लेंगे उसको हमेशा फ्रीजर में रखेंगे और बिल्कुल सील पैक करके रखेंगे और जब भी हमें इस्तमाल करने है तो बिल्कुल ठंडी ठंडी ही इस्तमाल करने ही फ्रीजर से निकाल के क्योंकि अगर आपकी क्रीम ठंडी नहीं है तो वह अच्छे से कभी नहीं फिटेगी इसलिए बिल्कुल ठंडी होना बहुत जरूरी है अगर आपके यह गर्मी जादा है तो आप किसी बरतन में नीचे बरफ भी ले सकते हैं उसके उपर आप यह बरतन लगके जब इसको फेटें मैं यह एलेक्ट्रिक बीटर से फेट रही हूँ आप चाहिए तो इसको हैंड विस्क से फेट सकते हैं जो भी आपको comfortable लगे आप वो ले और इसको फेटें और इसको लगाता हम इस तरी के चलाते हैं फेटेंगे पहले थोड़ा slow मैं फेट हूंगी फिर उसके बाद थोड़ा fast क्योंकि दीरे-दीरे फूलती है फ्लफी होती रहती है यह देखिए मैंने एक कप के करीब ली थी और इदेखिए फूल कर कितनी ज्यादा होती जा रही है इस तरीके से जब आपको electric बीटर हटाना हो तो इस तरीके से आप उपर करके एक सेगंड के लिए खाली चला दीज़े तो सारी क्रीम हट है अब मैं आपको देखें हैंड इस तरीके से एक ही डारेक्शन में फेटे तो बिर्कुर परफेक्ट ली आपकी फिट कर आजाएगी मगर मैं खार electric बीटर से ही करने वाली हूं तो मैं आपको सिर्फ फेट कर दिखाया है मैंने आपको और हाँ विपिंग क्रीम में काफी अगर आपकी विपिंग क्रीम मीठी और फ्लेवर वाली है तो तो कोई बात नहीं आप ऐसी डारेक्ट फेट ले अगर आपकी विपिंग क्रीम मीठी नहीं है तो इस स्टेज पर यह देखें फूल चुकी है अब मैं यहाँ पर पाउडर शुगर आप इस्तमाल कर सकते हैं और उसके बाद फिर हमें जब तक फेटना है जब तक कि अच्छे जट थेक ना हो जाए। तो देखें मेरी तो complete fit चुकी है मैं इसको हटा के रख देती एलेक्ट्रिक बीटर को और मैं आपको इसकी consistency दिखाती हूँ। विबड क्रीम फेटने की में पहचान ये होते हैं कि जब आप इस तरह की सब उठाते हैं तो देखें अपने आपसे नहीं गिरेगे जब जब जाड़ेंगे तब ही गिरेगे। तो देखा आपने कितनी आसान सी रेसिपी जो हमारे केक को लाजवाब बनाने में हमारी मदद करती है। उम्मीद करती हूँ कि अब आप लोगों को घर में केक के लिए विबड क्रीम तयार करने में बिल्कुल भी परिशानी नहीं होगी। विपिंग क्रीम किसी भी ब्रेंड की हो अगर उससे सही डंग से फेटा जाएगा तो आपका केक एकदम परफेक्ट बन कर आएगा। धन्यवाद।